तो पिछले एपिसोड में हमने देखा की 10,000 सौड से सुयांग को पता चलता है की मेजिक क्लाउड सेक्ट के लोग मेड जियाओ को जिंदा करने की कोशिस कर रहे हैं अब यह सुनकर सुयांग मैजिक क्लाउड सेक्ट में आ जाता है और वह सेक्ट की ओर आगे बढ़ने लगता है तभी वह एक फॉर्मेशन पर पैर रखता है जिससे वह फॉर्मेशन एक्टिवेट हो जाता है और वह उस फॉर्मेशन के अंदर फस जाता है तबी एक पर्सन वहाँ पर आते हुए बोलता है मुझे लगा था कि हमें रोकने के लिए यहाँ पर कम से कम युवान यिंग रेलम का मास्टर आएगा पर तुम तो बस QI Refining Realm पर हो पर तुम यहाँ पर हमारे formation में फस गए तो अब तुम्हें मरना पड़ेगा तबी सुयांग बोलता है यह तो बस एक टूटा हुआ मामूली सा formation है और तुम लोगों को लग रहा है कि यह formation तुम्हें मुझ से बचा लेगा तबी वहाँ पर दो लोग आते हुए बोलते हैं तुम बस QI Refining Realm पर हो और खुद को समझते क्या हो यह आज से 10,000 साल पुराना formation है जिसके अंदर फसने के बाद कोई भी यहाँ से बाहर नहीं निकल पाया तबी सुयांग उस formation को destroy कर देता है और उन लोगों की ओर आगे बढ़ने लगता है यह देखकर सभी लोगों के होस उड़ जाते हैं और अब वहाँ पर खड़ा person बोलने लगता है आखिर तुम कौन हो तुम QI Refining Realm पर नहीं हो सकते सुयांग बोलता है मैं Tiyan sect का Patriarch हूँ यह सुनते ही वह person बोलने लगता है तो तुम वही हो जिसने मेरे disciple Zao Bai को मारा है सुयांग बोलता है मैंने यहाँ पर कई लोगों को मारा है तो मुझे याद नहीं उन में से तुम्हारा disciple Zao Bai कौन था यहां सुनते ही वह person सुयांग पर attack कर देता है पर सुयांग उसके attack को अपने हाथ से reflect कर देता है यहां देखते ही वह person अपनी सबसे खतरनाक technique का use करने लगता है जो देखकर उसके disciple बोलने लगते है मास्टर की यह टेकनिक काफी जाता खतरनाक है और आज तक इससे कोई भी पर्सन नहीं बच पाया है अब उस टेकनिक से वह पूरा एडिया फ्रीज हो जाता है जो देखते ही सुयांग अपने पास से कुछ फायर बॉल निकालते हुए उनसे उस पर अटेक करने के लिए तैयार हो जाता है जो देखती ही उस पर्सन के डिसाइपल हसने लगते हैं इतनी खतरनाक आइस पावर का सामना यह पर्सन छोटे से फायर बॉल से करना चाहता है तब इस उयांग अपने फायर बॉल से उस पर अटेक कर देता है जिससे वहां मौजूद सभी आइस पीगल जाती है और उन तीनों के सरीर में आग लग जाता है जो देखकर वह तीनों इधर उधर भागने लगते हैं अब वह दुनों डिसाइपल अपने मास्टर के पास भागते हुए जाते हैं और उसे उठाते हैं तभी सुयांग बोलता है मेरे पास यहां पर तुम्हारे साथ खेलने का समय नहीं है तो मुझे बताओ आखिर मैड जी आओ को तुमने कहां पर छिपा कर रख रखा है तभी वह पर्सन खड़ा होते हुए सीलिंग क्विन टेकनिक का यूज करते हुए सुयांग पर अटेक कर देता है तभी एक फॉग उसे चारो ओर से घेर लेता है तभी वह पर्सन अपने पास ते एक सीक्रेट ट्रेजर कुन बोटल निकालता है और अब वह बोटल उस फॉग के साथ सुयांग को भी अपने अंदर समा लेता है जो देखकर उसके डिसाइपल्स खुस हो जाते हैं और अपने मास्टर की तारीफ करने लगते हैं तभी उनका मास्टर बोलता है आखिर तुम लोग खुस क्यों हो यहाँ पर एक QI Defining Realm के परसन से फाइट करने के लिए मुझे कुन बोटल का यूज करना पड़ा और इसका यूज मैंने अपनी जान बचाने के लिए किया है तो यह एक सरम की बात है तो अब तुम दोनों भागते हुए उस जगह पर जाओ और देखो की मास्टर को वह काम करने में हमारी कोई मदद तो नहीं चाहिए जो सुनकर वह दोनों डिसाइपल वहाँ से चले जाते हैं दूशरी और कुन बोटल के अंदर सुयांग चारो और घूम रहा होता है और अब वह देखता है कि उस बोटल के अंदर कई सारे डीमन और्व होते हैं साथी साथ उस बोटल के अंदर कई सारे जिन्दा डीमन्स भी कैद होते हैं जो देखकर सुयांग खुस हो जाता है और बोलने लगता है मेरी तो लोटरी लग गई अब इन सभी beast को मार कर इनके spirit orb मैं collect कर लूँगा जिसके बाद वह वहां मौजूद सभी monsters को मार कर उनकी demon pills को collect करने लगता है दूसरी और उस person के disciples भागते हुए एक जगह पर आते हैं जहाँ पर magic cloud sect के लोग एक dragon पर control करने की कोशिस कर रहे होते हैं पर वह dragon काफी ज़्यादा powerful होता है और वहां पर सभी लोग मिलकर भी उसे control नहीं कर पा रहे होते हैं और अब एक एक करके सभी लोग वहां पर बेहोसोने लगते हैं तबे वह person भी भागता हुआ वहां पर पहुंच जाता है और अब वह बोलता है कि हम पिछले 7 दिन से समझोर हो जाता है और उसमें एक दरार आजाती है यह देखते ही वह dragon उस formation को तोड़ कर वहां से बाहर निकल जाता है और अब वह magic cloud sect के सभी लोगों पर attack करके उन्हें घायल कर देता है और बोलता है कि तुम लोगों ने कई हजारों सालों से मुझे यहां पर कैद करके रखा है पर finally मैं यहां पर आजाद हो गया और आज यहां पर मैं तुम सभी लोगों को मार कर खाऊंगा और अपने हजारों सालों की भूख को मिटाऊंगा और यहां बोलते हुए वह उस परसन पर अटेक कर देता है जो देखकर वह परसन उस ड्रैगन से फाइट करने की कोशिस करता है पर वह ड्रैगन अपने एक ही अटेक में उसे बुरी तरीके से घायल कर देता है जिसके बाद वह दुबारा से उस person पर attack करने के लिए आगे बढ़ता है तभी वह person अपने पास से कुन bottle को निकालते हुए उस dragon को उसके अंदर absorb करने की कोशिस करता है पर वह dragon बहुत ही जादा powerful होता है और अब वह उस bottle के अंदर जाने से मना कर देता है जो देखते ही वह person बादल के अंदर मौजूद सभी demon pill का यूज करते हुए कुन bottle की power को बढ़ा कर उस demon को bottle के अंदर absorb करने लगता है दूसरी ओर सुयांग सभी monsters को मार कर demon pill को collect कर रहा होता है पर तभी सभी demon pills बादल से बाहर निकल कर जाने लगते हैं जो देखकर उसे काफी गुसा आता है और अब वह गुसे में उस bottle को destroy करके उससे बाहर आ जाता है जिससे वह bottle blast हो जाता है और उस bottle के blast होने की वज़ह से वह dragon भी वहाँ पर बुरी तरीके से घायल हो जाता है तभी सुयांग bottle से बाहर आते हुए बोलता है आखिर किस की हिम्मत हुई मेरे मारे गए monsters के demon pill को collect करने की और यहीं पर यह episode खतम हो जाता है